Hello everyone, welcome you all. आज हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं ऐसी ट्रिक जिसके अंदर क्या है, आप किसी भी पर्टिकुलर एलिमेंट का जिसका हमें एटॉमिक नंबर दिया होगा उसे आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि वो कौन से ग्रुप से या फिर वो कौन से period से बिलोंग करता है। तो उसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना होता है, यहाँ पर हमें period नंबर लिख लेने होते हैं। तो हमने यहाँ पर क्या है, वन से लेकर सेवन तक काउंटिंग लिख ली है। अब नेक्स्ट हमें लिखनी होती है नोबल गैसेस। नोबल गैसेस के जो सिंबल है वो हमने यहाँ पर लिख लिए हैं और अब हमें लिखना है इन नोबल गैसेस का एटॉमिक नंबर। तो यहाँ पर क्या है, हमने इन गैसेस के एटॉमिक नंबर भी इनके सामने लिख लिए हैं। तो इस तरीके से आपको एक छोटा सा चार्ट बना लेना है। इसके बाद में हमें क्या करना होता है कि जो पर्टिकुलर एलिमेंट का हमें एटॉमिक नंबर दिया हुआ है उससे हम किस तरीके से फाइंड कर सकते हैं कि वो कौन से ग्रुप से या कौन से period से बिलोंग करता है। तो यहाँ पर हम किस तरीके से period को आइडेंटिफाई करेंगे, किसी भी एलिमेंट का अगर हमें एटॉमिक नंबर दिया हो तो उसके बाद में हम उस एटॉमिक नंबर की जस्ट जो नेक्स्ट नोबल गैस है उसका एटॉमिक नंबर देखेंगे। जैसे कि मान लीजिए हमें एटॉमिक नंबर दिया हुआ है थर्टी टू, तो थर्टी टू जो एलिमेंट है हमें उसका क्या करना है, period नंबर बताना है। तो उसके जस्ट नेक्स्ट नोबल गैसेस कौन सी होगी, थर्टी सिक्स होगी। और थर्टी सिक्स वाली जो नोबल गैस है वो क्रिप्टॉन, और क्रिप्टॉन बिलोंग करती है फोर्थ period से। तो जो हमारा थर्टी सेकेंड एलिमेंट है वो बिलोंग करेगा इस फोर्थ period से। तो आपको period आइडेंटिफाई करने के लिए क्या ध्यान रखना है कि जो हमें गिवन एलिमेंट होगा उसका जितना एटॉमिक नंबर होगा हमें उस एटॉमिक नंबर के जस्ट नेक्स्ट वाले जो है नोबल गैसेस देख लेनी है, और जो उस नोबल गैसेस का period होगा वो ही उस पर्टिकुलर एलिमेंट का भी period होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं किस तरीके से हम पर्टिकुलर एलिमेंट का जिसका हमें एटॉमिक नंबर दिया होता है उसका ग्रुप फाइंड कर सकते हैं। तो ग्रुप फाइंड करने के लिए आपके पास एक फॉर्मूला होता है, वो होता है एटीन माइनस डिफरेंस। तो जनरली जब भी हम किसी भी एलिमेंट का ग्रुप फाइंड करते हैं तो यहाँ पर हम क्या फॉर्मूला यूज करते हैं, एटीन माइनस डिफरेंस। अभी डिफरेंस क्या है ये हम आगे देखेंगे, लेकिन अगर मान लीजिए ये डिफरेंस एटीन से ज़्यादा होगा तो हमें क्या है इस फॉर्मूला के अंदर थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा, और वो चेंज हम क्या करेंगे, उस फॉर्मूले को चेंज कर देंगे एटीन की जगह यहाँ पर थर्टी टू प्लेस करके। तो अब जो नया फॉर्मूला बन जाएगा वो बनेगा group is equal to thirty two minus difference. तो इस तरीके से क्या है, हम किसी भी एलिमेंट का ग्रुप भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और यहाँ पर ये जो दोनों बार डिफरेंस यूज किया गया है तो डिफरेंस क्या है, डिफरेंस होगा जो हमें गिवन एलिमेंट दिया होगा उसके जस्ट नेक्स्ट नोबल गैसेस होगी और माइनस जो हमें गिवन एलिमेंट दिया है, गिवन एलिमेंट का एटॉमिक नंबर। तो ये क्या होगा, हमारा डिफरेंस होगा। तो ये थी शॉर्ट ट्रिक। अब हम इस शॉर्ट ट्रिक को अप्लाई करके देखते हैं और देखते हैं कि हमारी ये जो ट्रिक है वो काम करती है या नहीं करती। तो सबसे पहले मान लीजिए हम एग्जांपल लेते हैं, अगर हमें दिया गया हो एटॉमिक नंबर थर्टी सेवन, थर्टी seven हमारे पास एटॉमिक नंबर दिया हुआ है। सबसे पहले हमें क्या आइडेंटिफाई करना है, इसका period आइडेंटिफाई करना है। तो period आइडेंटिफाई करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमने थर्टी सेवन लिख दिया। थर्टी सेवन के बाद में हमें इसकी जस्ट नेक्स्ट जो नोबल गैसेस है वो देखनी है।
थर्टी सेवन के जस्ट नेक्स्ट जो नोबल गैसेस आएगी उसका एटॉमिक नंबर आएगा फिफ्टी फोर। तो जिस period से जीनॉन बिलोंग करती है उसी से क्या है ये थर्टी सेवन भी बिलोंग करेगा। तो ये है फिफ्थ period. तो ये क्या होगा, जो थर्टी सेवन है उसका period होगा फिफ्थ। इसी तरीके से एक और एग्जांपल लेते हैं जिसके अंदर हम देखते हैं फोर्टी टू। फोर्टी टू का अगर हमें period आइडेंटिफाई करना है तो फोर्टी टू के जस्ट नेक्स्ट जो नोबल गैस है उसका एटॉमिक नंबर देखना पड़ेगा। तो फोर्टी टू के जस्ट नेक्स्ट एटॉमिक नंबर क्या होगा, फिफ्टी फोर होगा। तो ये फिफ्टी फोर क्या है, फिफ्थ period से बिलोंग करता है। तो इस तो इस वाले जो एलिमेंट का भी period होगा वो होगा फिफ्थ period. एक और एग्जाम्पल हम देख लेते हैं। मान लीजिए हमारे पास है एटी एटॉमिक नंबर। अब अगर हमें एटी एटॉमिक नंबर दिया हो और हमें पता करना हो कि ये कौन से period से बिलोंग करता है, तो ये है एटॉमिक नंबर एटी। तो एटी के जस्ट नेक्स्ट वाली जो नोबल गैस है वो होगी एटी सिक्स, और जो एटी सिक्स वाली नोबल गैस है वो बिलोंग करती है सिक्स period से। तो इस वाले एलिमेंट का होगा period सिक्स। तो इस तरीके से हम क्या है इजीली किसी भी एलिमेंट का period आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब हमें फाइंड करना है ग्रुप। तो ग्रुप को फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, हम यही तीनों एग्जाम्पल फिर से लेंगे और इन तीनों एग्जाम्पल के ही हम क्या करेंगे, ग्रुप फाइंड करेंगे। तो सबसे पहला जो एग्जाम्पल था हमारा था थर्टी सेवन। अगर थर्टी सेवन का हमें ग्रुप फाइंड करना हो कि ये कौन से ग्रुप से बिलोंग करता है, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम ये वाला जो फॉर्मूला है वो यूज करेंगे। तो फॉर्मूला क्या था हमारा, एटीन माइनस डिफरेंस, और जो ये डिफरेंस है वो डिफरेंस क्या था, नोबल गैस का एटॉमिक नंबर माइनस जो हमें गिवन एलिमेंट दिया है उसका एटॉमिक नंबर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम डिफरेंस फाइंड करेंगे। तो डिफरेंस फाइंड करने के लिए हमारे पास क्या फॉर्मूला था, इसके लिए जो हमारे पास गिवन एटॉमिक नंबर है वो है थर्टी सेवन, और थर्टी सेवन के जस्ट नेक्स्ट वाली जो नोबल गैस है वो है फिफ्टी फोर। जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा है ये है फिफ्टी फोर। तो हमें क्या करना होगा, सबसे पहले डिफरेंस निकालना होगा। डिफरेंस निकालने के लिए हमने क्या बोला था कि नेक्स्ट जो नोबल गैस है उसका एटॉमिक नंबर, यानी कि हमारे पास यहाँ पर था फिफ्टी फोर, और माइनस करना है जो हमें गिवन एलिमेंट का एटॉमिक नंबर दिया हुआ है उससे। तो हमें यहाँ पर दिया हुआ है थर्टी सेवन, तो हम क्या करेंगे, फिफ्टी फोर में से थर्टी सेवन को माइनस करेंगे। जब हम इसे माइनस करेंगे तो हमारे पास आएगा सेवनटीन, और अब ये जो सेवनटीन आया ये क्या है हमारे पास, डिफरेंस है। हमारे पास ये डिफरेंस आ चुका है जो कि है सेवनटीन। अब हम क्या करेंगे, इसको इस वाले फॉर्मूला के अंदर पुट कर देंगे। तो हम यहाँ पे ग्रुप फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पे ग्रुप फाइंड करने के लिए फॉर्मूला यूज करेंगे 18 माइनस डिफरेंस, जो कि हमारा यहाँ पर है 17। जैसे ही हम 17 लगाएंगे हमारे पास आंसर आएगा 1, यानी कि जो ये हमारा एलिमेंट है वो बिलोंग करता है ग्रुप नंबर वन से। तो हमने क्या किया है, यहाँ पर जो ग्रुप है वो भी आइडेंटिफाई कर लिया है। तो I think आपको इस एग्जाम्पल से पता लग गया होगा कि हमें किस तरीके से ग्रुप का फॉर्मूला है वो यूज करना है। अब हमारा जो नेक्स्ट एग्जाम्पल है उसका भी हम क्या करेंगे, ग्रुप निकालेंगे। तो सबसे पहले हम क्या आइडेंटिफाई करेंगे, यहाँ पे इसका डिफरेंस आइडेंटिफाई करेंगे। तो डिफरेंस क्या आएगा, डिफरेंस हमें देखना है, सबसे पहले तो ये एलिमेंट देखना है। ये जो एलिमेंट है, जो एटॉमिक नंबर है, उसके जस्ट नेक्स्ट वाली जो नोबल गैसेस है उसका क्या एटॉमिक नंबर है। फोर्टी टू के जस्ट नेक्स्ट वाली जो नोबल गैस आएगी वो आएगी फिफ्टी फोर। तो यहाँ पर भी हमें क्या है, फिफ्टी फोर से ही माइनस करना है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे फिफ्टी फोर माइनस फोर्टी टू, यानी कि जो हमें गिवन एलिमेंट दिया हुआ है उसका एटॉमिक नंबर। जब हम इन दोनों को माइनस करेंगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो आएगा ट्वेल्व। तो हमारे पास डिफरेंस क्या निकल कर आया, यहाँ पर आया हमारे पास ट्वेल्व। अब हमें क्या करना है, ग्रुप को आइडेंटिफाई करना है। ग्रुप को आइडेंटिफाई करने के लिए हम क्या करेंगे, ये वाला फॉर्मूला फिर से यूज करेंगे, 18 माइनस डिफरेंस, और यहाँ पर हमारे पास जो डिफरेंस था वो था 12, तो हम इसे यहाँ पर लिख देंगे। तो हमारे पास क्या था, 18 माइनस डिफरेंस, तो हम इन दोनों को माइनस करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा 6, यानी कि जो ये एलिमेंट है वो सिक्स ग्रुप से बिलोंग करता है। इसी तरीके से हम 80 वाले का भी ग्रुप निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहले क्या करेंगे, डिफरेंस लिखेंगे। डिफरेंस किसका लिखेंगे, सबसे पहले जो 80 है यानी कि जो गिवन एलिमेंट है उसके जस्ट नेक्स्ट हमें नोबल गैस देखनी है। तो 80 के जस्ट बाद की जो नोबल गैस आएगी वो आएगी 86। तो हमें यहाँ पर क्या कर लेना है, 86 लिख लेना है। देन उसके बाद में माइनस कर देना है हमारे पास जो गिवन एलिमेंट है उससे, हमारे पास जो गिवन एलिमेंट है उसके एटॉमिक नंबर से। तो हमारे पास इसका जो डिफरेंस आएगा वो आएगा 6। अब हमें क्या करना है, ग्रुप को आइडेंटिफाई करने के लिए 18 माइनस डिफरेंस यानी कि 6 को माइनस कर देना है। जैसे ही हम इसको माइनस करेंगे हमारे पास आंसर आएगा 12, यानी कि जो एलिमेंट 80 एटॉमिक नंबर रखता है वो बिलोंग करता है ट्वेल्थ ग्रुप से। अब हमने यहाँ पर एक चीज देखी थी कि अगर मान लीजिए ये जो ग्रुप है इसके अंदर अगर ये डिफरेंस 18 से ज्यादा हो जाए तो हम इस फॉर्मूला को थोड़ा सा चेंज कर देते हैं और यहाँ पर हम लिख देते हैं 32। तो एक एग्जाम्पल हम इसका भी देख लेते हैं जिससे कि आपको इजीली पता लग जाएगा कि हमें इस फॉर्मूला को किस तरीके से यूज करना है। तो यहाँ पे मान लीजिए हम लिख लेते हैं हमारा फोर्थ एग्जाम्पल। अब यहाँ पर हम एक एलिमेंट लेंगे जिसका एटॉमिक नंबर है 87। अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, इस एटॉमिक नंबर का period फाइंड करेंगे कि ये जो एलिमेंट है ये कौन से period से बिलोंग करता है। तो period फाइंड करने के लिए हम क्या देखते हैं कि जो 87 है उसके जस्ट नेक्स्ट का जो एटॉमिक नंबर है उसका कौन सा period है। तो यहाँ पर इसका, यहाँ पर जो 87 है उसके जस्ट नेक्स्ट की जो नोबल गैसेस का एटॉमिक नंबर होगा वो होगा 118। अब ये 118 का जो एटॉमिक नंबर है ये कौन से period से बिलोंग कर रहा है, ये बिलोंग कर रहा है सेवन्थ period से। तो ये जो, तो ये जो एलिमेंट है इसका जो period होगा वो होगा सेवन्थ period. अब हम यहाँ पर बात करते हैं डिफरेंस की। अब अगर हम डिफरेंस की बात करें तो डिफरेंस के लिए हम क्या करेंगे, नेक्स्ट नोबल गैस का एटॉमिक नंबर लेंगे जो कि था 118 और उसको माइनस कर देंगे 87 से। तो जैसे ही हम इसको माइनस करेंगे हमारे पास डिफरेंस आएगा वो आएगा 31 का, और 31 का डिफरेंस आते ही हमें क्या करना है, इस फॉर्मूला को थोड़ा सा चेंज कर देना है। मतलब हमने यहाँ पर क्या लिखा था कि अगर डिफरेंस आए 18 से ज़्यादा तो हमें क्या करना है, ये वाला फॉर्मूला यूज़ ना करके ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, अब ये जो 32 में से हमें इस डिफरेंस को माइनस करना पड़ेगा। तो अब हमें ग्रुप को फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, 32 में से माइनस करेंगे 31 यानी कि डिफरेंस को, और हमारे पास आ जाएगा 1। तो अब ये जो एलिमेंट है ये क्या करेगा, ये ग्रुप 1 से बिलोंग करेगा। तो इस तरीके से आप क्या है सेकंड फॉर्मूला को भी इजीली समझ गए होंगे कि हमें इसका यूज किस तरीके से करना है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो please like share and subscribe कीजिए। Thank you.